हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टी टोटलेज़ अगाडमिट्स आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हूँ एंटी पीसी में जो वेकेंसी आई है एटी एचर एटी फिनांस तो उसका फॉर्म कैसे फिल करना है क्या के डॉकुमेंट्स रिक्वार्ड है क्या स्टेप एस प् आती हूँ फॉर्म में कोई गलती नहीं होना चाहिए क्योंकि फॉर्स स्क्रीनिंग कई बार फॉर्म की बेसिस पे लोग करते हैं आयन उसकी बाद ही कॉल लेटर आता है पॉर रिटन एक्जाम तो स्क्रीनिंग में कोई रिजेक्शन ना हो इसको अवाइड करने के लिए आ ntpc की साइट पे जा रहा है और करियर सेक्शन में तो यह डिरेक्ट करियर सेक्शन पर आप चले जाएंगे वहाँ पर आपको फॉर्स्ट पेज पे ही डिटेल अडवर्टीजमेंट के लिए लिंक रहेगा अडवर्टाइजमेंट जो है वो पॉक अप मूव होते रहेगा करेंट ओपनिंग और क्लिक हेर टू अपलाए है तो सब्सक्राइज करना है उसके बाद यह पेज आ जाएगा ठीक है थे सब्सक्राइज में देखें एडवर्टीजमेंट इंग्लीश और हंदी में दिया है यहां पर इन्होंने यह बता दिया है कि फोटूग्राफ और पे यहां पर कई बार लोगों से मिस्टेक हो जाती वो डिरेक्ट अप्लाई करते हैं सबसे के लिए आपके लिए अप्लाई के लिए अप्ली करते हैं सबसे पहले आपको अप्लीकेशन पीचन करना है, तो ह यहां खालाई करना है तो मैं दोनों प्रोसेस यहां बताऊंगी, तो सबसे पहले आप offline payment पे अगर click करते, if you are ready to pay in offline mode, तो यहां पे click करिए print pay in slip offline payment, right, pay in slip यहां पे open हो गया इस format में और आपको यहां पे अपना नाम डालना है, तो इन्होंने लिखा है कि registration fee 300 पे करना है और यह एक बार आपने pay कर दिया तो यह non-refundable है, refund किसी भी circumstances में नहीं होगा, right, तो आप अपना यहां पे full name लिखिए, जो आप form में ही बनने वाले है, as per your 10th certificate और सारे certificates में आपका वो same नाम रहना चाहिए, then click on this, I agree printed pay in slip, right, इस पे click करेंगे, तो एक pay in slip generate होगा, जैसे हम पहले चलान भरते थे थे न एक branch copy होती है और एक candidate copy होती है, तो यह copy लेके आपको state bank में जाना होगा, state bank किसी भी branch में आप जाएंगे, तो एक copy वो bank रखती है, and second candidate copy हो, fill करके आपको मिल जाएगा, तो इसको आपको scan करके रखना है, ताकि आप form भरते time इसको upload कर सके, next option is online payment, अगर आप online payment mode में जाते है तो print paying slip online payment पे click करना है, तो ऐसे खुलेगा, ठीक है, इसमें advertisement number, चलान number, वो automatic by default आजाएगा, date of birth आपको डालना है, full name डालना है, your category, email id, mobile number, and fee is 300, proceed to the online payment quarter, और यहाँ पे आप जैसे proceed करते तो आपको automatic जो आप name, date of birth, email id, mobile number डाले, वो यहाँ पे automatic reflect होगा, and यहाँ agree करना है terms and conditions को and submit, submit करते हैं तो payment page आजाएगा, आप credit card से करना चाहते है, debit card, internet banking, जिस mode में भी आप payment करना चाहते है, वो select करिए, fill करिए, और payment करिए, ठीक है, payment करने की बाद जो generate होगा payment slip उसको भी आपको save करके रखना है, ताकि आप उसे upload कर सके, ठीक है, तो यह पहला step आपको fee payment ही है, अगर आप eligible है, अगर आपका application fee pay करना है, तो first process is to pay application fee, next हम form filling पे जाते हैं, अब आपने fee payment कर लिया, तो same पहले वाले page पे click here to apply है, तो इस पे click करेंगे आप, तो ऐसे open होगा यह वाला page, functional area, आप किस post के लिए, आप किस job के लिए आप apply कर रहे हैं, तो यहाँ पे option आएगा HR finance, तो आप यहाँ पे HR से belong कर दे, तो you will select human resource and then submit, right, अब इसके बाद submit जब आप करते हैं, तो यह वाला खुलेगा, अब HR के लिए क्या required है, qualification क्या है, 65% marks as per respective union, अब यहाँ पे मैं clear कर देना चाहती हूँ कि graduate with at least 2 years full time post graduate degree, और percentage criteria दिया है with not less than 65% marks, ठीक है, तो 65% marks का जो criteria है, वो PG के लिए तो है कि PG में आपका नहीं होना चाहिए, जो कि qualifying degree है इस post के लिए, बट क्या graduation में भी 65 से कम नहीं होना चाहिए, तो इसमें थोड़ा confusion है, इन्होंने clear भी नहीं किया advertisement में, और इसके regarding मैंने phone भी किया था, बट phone पे बात नहीं हुई उन्होंने call pick नहीं किया, मैंने mail भी किया, बट mail भी अभी तक response नहीं आया है, तो मैं आप लोगों को request करूँ नहीं कि, आप लोग call करिये, mail करिये, ऐसे करके, इनसे contact कैसे भी करके, आप ये चीज को clear करिये, और अगर आप graduation में, आपका marks 65 से कम भी है, और अगर ये आप eligible ह है, तो आप form भर दीजे, ठीक है, next, यहाँ पर एक query आ रही थी कि, क्या final year की candidates eligible है, तो यहाँ पर इनका cut off date, जो है, वो last date है, तो उस date तक अगर आपका result आ जाता है, तो आप eligible है, ठीक है, आपर age limit 29 years है, next, यहाँ पर देखें, दो option एक apply और एक departmental candidate apply, तो आप pressure है, किसी इस में नहीं है, departmental candidate नहीं है, तो apply पर click करना, if you are departmental candidate, तो second वाला option है, अब यहाँ पर आपको सारे fields बने, first name, middle name, last name, गलती नहीं होना ची, जो आपकी certificate पर है, 10 certificate पर उसको ही fill करना है, या फिर सरे certificate पर same नाम होना ची, वही नाम डालना है, date of birth, category, फिर service man है, यानि एक service man, do you possess the required qualification for the job, yes, ठीक है, requisite qualification, क्या जरूरी है, right, तो पहला क्या है इसमें आपका, MBA की basis पर ले रहा है, PG degree पर, तो यहाँ पर आप select करेंगे अपना MBA, या फिर postgraduate diploma in management भी है, postgraduate diploma in business management, ऐसा options है, तो drop down options आपको choose करना है, area specialization, HR, यह जो भी यहाँ पर आ जाएगा, your university name, then, अगर नहीं है, तो यहाँ पर others में आप लिख सकते हैं, फिर आपका, जो postgraduate degree हुआ है, वो कब से कब तक का है, duration लिखना है, year and month, then date of acquiring qualification, result आपका कब आया, वो आप इसमें डालेंगे, and percentage marks, 64.5 को 65 consider नहीं किया जाएगा, ठीक है, तो यह question बार बार आता है, comment section में भी पूछा जाता है, कि मेरा 64.5 है, तो क्या मैं eligible हूँ, तो नहीं, उसको round off नहीं करते है, 65 ही चाहिए, more than 65, right, then work experience, अगर आपका है, if you are working somewhere, तो आपको यह fill करना है, but आपको ध्यान रखना है, कि आप NOC लगेगा, the time of interview, NOC आपके previous organization से चाहिए होगा, ठीक है, तो यह आप fill क करेंगे, eligibility check करेंगे, eligibility check करेंगे, तो अगर आपका यहाँ पे है, as per date of birth, यहाँ पे मैंने check करके देखा है, date of birth पे ही check लगा हुआ है, percentage पे नहीं है, अगर आप यहाँ पे, requisite qualification में, अगर आप यहाँ पे 60% भी डालेगे ना, तो check eligibility में, yes, you are eligible ही message आया, अगर आपका date of birth, अगर आप within age limit आते हैं, तो इस ब्रह्म में मत रहिए, कि मेरा 60 भी डाल दिया है, तो मेरा form consider होगे, हमका criteria 65 है, तो 65 यह फिर उससे जाधा होना चाहिए, तो eligibility जो यहाँ पे check हो रही हो, basically date of birth की हो रही है, age की हो रही है, right, तो जब आपको कोई message नहीं आएगा, डिरेक्ट यह वाला page open होगा, और अगर नहीं है, तो लिख के आजाते है, sorry, you are not eligible, right, अब यहाँ पर as it is, जैसे आपने name फिल किया थो, copy हो जाएगा, religion select करना है, then your address आपको अच्छे से चूज करना है, क्योंकि address पर पही बार अगर paper way पर कुछ postal communication होता है, तो उसी particular address पर आगा, then telephone, mobile number fill करना है, rate of birth as it is आजाएगा, test center जो है, वो दो preference देना है, one and two, तो आप as per your convenience, जहाँ पर जो nearest हो, आप center डालेंगे, then category के उपर question है, ex-serviceman के उपर है, then domicile of Jammu and Kashmir, यह सारा कुछ है, nationality, current location आप कहाँ पर है, then have you ever applied for NTPC, अगर आपने पहले इस से पहले NTPC में है, तो उसके भी detail देने है, detail मतलब yes करके, ठीक है, next is academic and professional qualification, one, two, three, four, ऐसे करके, five, six, seven, eight, ऐसे चार boxes दिये हुए, तो पहले वाले में higher to lower आपको डालना है, तो पहले आपका जो post graduation degree है, जो आपने first time choose किया था, यहाँ पे check eligibility में, why same as it is copy होके आजाएगा, ठीक है, तो दुबारा आपको fill करने के ज़रत है, जो आपका qualifying, जो requisite qualification हमने भरा था, वो as it is, यहाँ copy होके आजाएगा, next is, आपका दूसरी qualification, जैसे graduation का आप यहाँ detail डाल दीजे, तो यहाँ पे percentage, percentage इसमें नहीं पूछा है, तो यहाँ पे देखे, आपको qualification भरना है, ठीक है, other than this qualifying degree, then उसके अलावा भी कोई आपका qualification है, तो यहाँ पे आपको भरना है, next is work experience, work experience, पहले भी मैंने बताया था कि अगर आप कहीं working है, तो वहाँ लिखना है, आपको various column है, name of organization with address position, आप क्या held करें, profile क्या है, कब से कब तक करें, currently working है, क्या sector कौन सा है, और pay scale क्या है monthly, right, तो total length आपके यहाँ पे length of service calculate होके आजाएगा, then additional information आपको देना है, आपका work assignment क्या है, क्या responsibility है, तो 150 characters का limit है आपके, word limit वो आप यहाँ पे fill कर सकते हैं, next is, आपके integrity पे question है, have you ever been committed by any court of law, yes or no, जवाब देना है, then आपको दो references, देने है, कि आप, अगर कोई आपको contact करना चाहे from organization, तो आप किसका reference देना चाहते है, आप तई बार इसमें हम अपने college का दे देते, school का देते, ताकि वो हमारे बारे में पता करें कि हमारा identity क्या है, character क्या है, वो सब कुछ, तो हैं दो references देना पड़ता है, और यह NTBC हमेशा पूछता अपने form में, से पहले भी जब मैंने apply किया था तो यह चीज पूछी गई थी, then आपको photo upload करना है, आपका signature upload करना है, paint slip if you are applicable, तो please upload your photograph, yes, तो option होगा, अगर अप्लोड photo कर दीजिए, JPEG format होना चीजिए, JPEG format होना चीजिए, 500 KB से कम होना चीजिए, अगर आप application fee के लिए applicable है, तो आपके option आएगा upload paint slip, अगर आप applicable नहीं है, आपको fee payment नहीं करना, it means आपके पास paint slip नहीं है, तो आप no करिए, तो आपको सिर्फ दो option दिखाएगा, photo और signature, तो within this size आपको upload कर payment में, ठीक है, next payment detail आपको डाल देनी है, अगर आपने payment किया offline या online कैसे किया है, और यहाँ पर declaration है, उसको choose करना है, tick करना है, and submit or preview का button है, तो preview करके एक बार देख लिजे कि आपने जो details भरे हैं, वो सही भरे हैंगा, और वो confirm होने के बाद ही आपको submit करना है, तो आपने preview कर कि देख लिए, और यहाँ submit का option है, तो submit करें, once you click on this submit, तो यहाँ पे message आएगा, dear candidate, you have successfully registered for the post of executive training, human resource, your registration number, right, तो mail पे तो कोई message नहीं आया, और message mobile पे भी text message नहीं है, बट जैसे ही आप submit पे click करेंगे, तो वहीं पे आपको एक message आजाएगी, कि आपने successfully registered कर लिया है, और आपका registration यह नहीं है, right, तो आप इसको okay कर लिजे, और उसके बाद एक registration slip भी generate होता है, जिसको आपको save करके रख तो इस तरह से आपका registration ID आजाएगा, name, category, rate of birth और job ID एक है, वो भी हमेशा, वो आपको संभाल के रखना, हर एक starting में ही job ID था, जो कि आप register करते उसी time आजाता है, अब इन्होंने एक दिया है कि अगर आपको query है, कोई भी form related query, कुछ भी है, तो आपको recruitment at the rate ntpc.co.in पे mail कर करना है, और इनकी contact number भी दिये हुए थे, मैंने try किया, percentage criteria को clear करने के लिए, बट phone में उठाया है, उन्होंने, दो number है, दोनों number पे कोई response नहीं, और mail भी किया है, let's hope कि mail का response आजा है, बट नहीं आया है, अभी तब, ठीक है friends, तो जो ज़रूरी चीज़े थी, जो form से बरने के time आपको ध्यान रखना है, वो सारा कुछ मैंने आपको बता दिया है, तो if you are eligible, तो form जल्दी से फिलकर लीजे, last date is 21st March, तो last time का wait नहीं करना है, क्योंकि last time बहुत rush हो जाते है, server busy हो जाते है, सब लोग सोसते हम भर लेंगे time है, तो if you are eligible, तो form भर दीजे, इससे free हो NTP से बहुत ही अच्छा organization है, golden opportunity है, और वो खुद अपना return exam ले रही है, तो ऐसा भी नहीं है, कि आपने net exam देना है, वो उसके basis पे आपको, या आपके पास scorecard है, तभी आप eligible, ऐसा कुछ नहीं है, वो अपने return exam के basis पे selection करेगी, तो जल्द से जल्द इस form को भर दीजे, और हमारे tutelage academy पे application पे HR का जो course है, जो syllabus इसका है, वो आपका UGC net paper code 55 का ही है, तो UGC net paper code 55 का हमारे पास पूरा full course available है, साथ पे paper 1 का भी मतले reasoning, aptitude, ये सारा कुछ है, तो आपकी preparation बहुत अच्छे से हो जाएगी, तो वो आप visit करे हमारे application, download करे और आप join करके तयारी कर सकते है, Thank you for watching this video.